तो मैं dr sushilasaini, gynecologist and obstetrician, आज आपको यही बात बताने जा रही हूँ कि पीरियड्स में क्या क्लॉट्स का आना नॉर्मल है, क्लॉट्स का आना ज़रूरी है या क्लॉट्स बिल्कुल नहीं आने चाहिए, क्लॉट्स आने की क्या सिग्निफिकेंस है और इन्हें कैसे रोका जा सकता है। तो सबसे पहले बात करते हैं कि पीरियड्स में क्लॉट्स का आना नॉर्मल है या एबनॉर्मल है। छोटे क्लॉट्स आना नॉर्मल है, बट यदि बहुत बड़े क्लॉट्स आ रहे हैं, थक्के बड़े-बड़े आ रहे हैं, तो वो एबनॉर्मल है। अब ये समझना ज़रूरी है कि क्लॉट्स आते क्यों हैं। जब भी यूट्रस से ब्लीडिंग होती है तो बहुत हैवी ब्लीडिंग यदि कभी भी हो रही है तो सारे के सारे ब्लड एक साथ यूट्रस से निकलकर बाहर नहीं पहुंच पाता है, धीरे-धीरे निकल पाता है और ऐसी स्थिति में जो ब्लड है वो स्टकअप हो जाता है, रुक जाता है अंदर बच्चेदानी के अंदर, यूट्रस के अंदर। और ब्लड का एक क्लॉटिंग प्रोसेस होता है कि जैसे ही कहीं से भी ब्लीडिंग होती है तो हमारा नेचुरल मैकेनिज्म होता है बॉडी का कि उसका क्लॉट फॉर्मेशन होने लग जाता है, यानी कि उसका थक्का बन जाता है और क्लॉट्स बन जाते हैं, यानी कि खून जम जाता है। और जैसे ही वो खून जमने लगता है उसके बाद में यूट्रस उसे एकदम से स्क्वीज़ आउट करके बाहर निकालता है। इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा क्रैम्प्स आते हैं और काफ़ी ज़्यादा पेन होता है और वो एकदम से क्लॉट बाहर निकलते हैं। और जब बड़े क्लॉट बाहर निकलने लगते हैं दैट मीन्स कि आपके अंदरूनी काफ़ी हैवी ब्लीडिंग हो रही थी जो अंदर रुक गई थी और वो अब जमा हुआ ब्लड है या क्लॉट्स हैं या थक्के हैं खून के, वो बाहर निकल रहे हैं। तो यदि छोटे-छोटे पीस आ रहे हैं तो दैट इज़ नॉर्मल, यानी कि बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग नहीं हो रही है। लेकिन यदि आपके बहुत बड़े क्लॉट्स आ रहे हैं और दिन भर आ रहे हैं, दो से तीन दिन तक लगातार आ रहे हैं, दैट मीन्स कि आपको काफ़ी हैवी ब्लीडिंग हो रही है और आपके शरीर में खून की कमी होने वाली है। इसलिए यदि आपके क्लॉट्स आते हैं तो फिर आपको दवाई लेनी चाहिए, मेडिसिन लेनी चाहिए, जिससे कि ब्लीडिंग की मात्रा को कम किया जा सके। और जैसे ही ब्लीडिंग कम होगी तो ऑटोमेटिकली क्लॉट्स का निकलना भी कम हो जाएगा, क्योंकि ज़्यादा ब्लीडिंग है जो अंदर रुक जाती है और उसका क्लॉट फॉर्मेशन होता है, फिर वो क्लॉट बाहर निकलता है। इसलिए दवाई लेना बहुत ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि ब्लड लूज़ करना बहुत ईजी है, बट उसको गेन करना या ब्लड को बनाना, खून का सिंथेसिस करना बहुत मुश्किल होता है। पूरा महीना, तीन महीना लग जाता है जब जाके दो सौ तीन सौ एम एल कुछ ब्लड बना पाते हैं। और लूज़ अगर यदि हमने महीने में तीन सौ एम एल कर दिया है तो डेफिनेटली हम बहुत नेगेटिव में चले जाएंगे और सिवियर एनीमिया में लैंड अप हो जाएंगे, यानी हमारा हीमोग्लोबिन छः सात ग्राम पर आ जाएगा, जो कि हमें काम करने की अनुमति नहीं देता। हमारे को बहुत ज़्यादा कमज़ोरी हो जाएगी, हमारे को सांस लेने की तकलीफ़ हो जाएगी, हम किसी प्रकार का काम करने लायक नहीं रहेंगे। इसलिए ऐसी स्थिति में लैंड अप ना कीजिए। यदि हैवी ब्लीडिंग होती है तो डेफिनेटली डॉक्टर की सलाह लेकर उसे रोकने का या उसे रोकथाम की ज़रूर कोशिश कीजिए। कई बार पेशेंट इतना कॉन्शियस होते हैं कि दवाइयों के साइड इफ़ेक्ट से इतने ज़्यादा उनके दिमाग में घर कर गए होते हैं कि वो दवाई लेना ही नहीं चाहते हैं। बट एक बात मैं कहूँगी कि ब्लड लॉस कर रहे हैं, फिर ब्लड बनाने के लिए दवाई लेनी है, उसके लिए डाइट इंप्रूव करना है, तो यदि आप अगर महीने में तीन दिन अगर एक गोली खा लेते हैं, दिन में दो या तीन बार, तो उससे जिसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है और कोई छोटा मोटा साइड इफ़ेक्ट अगर है तो उसके इफ़ेक्ट तो काफ़ी ज़्यादा हैं। तो एटलीस्ट आप गोली लेंगे तो ब्लड का लॉस होना कम हो जाएगा, जिससे कि आपके शरीर के अंदर खून की कमी भी नहीं होगी, आपको महीने के समय दर्द भी नहीं होगा और आपकी सेहत भी बनी रहेगी, यानी कि आपको खून की कमी नहीं होने के कारण एनीमिया भी नहीं होगा। यानी कि गोली खाने के फ़ायदे ज़्यादा हैं, नुकसान कम है। और एज सच दो दिन गोली खाने से कोई किडनी नहीं ख़राब होती, कोई लीवर नहीं ख़राब होता है। तो हमें गूगल ने इतना ज़्यादा कॉन्शियस कर दिया है कि हर गोली के इफ़ेक्ट और साइड इफ़ेक्ट पढ़कर हम खुद ही डिसीजन लेने लग जाते हैं कि हमें क्या लेना चाहिए और क्या नहीं लेना चाहिए। लेकिन यदि किसी डॉक्टर ने आपको एक्सपर्ट ओपिनियन दिए तो डॉक्टर को डॉक्टरी करने में पंद्रह साल लग जाते हैं पढ़ने के अंदर, उसके बाद वो पंद्रह बीस साल का उसको एक्सपीरियंस होता है। तो डेफिनेटली वो आपकी हेल्थ के लिए आपसे ज़्यादा कॉन्शियस हैं, तो आपकी हेल्थ के बारे में उन्हें सोचने दीजिए। आप सिर्फ उनकी सलाह मानिए ताकि आप अच्छे सेहतमंद रह सकें। तो क्लॉट्स जब भी आएँ तो उनको इग्नोर ना कीजिए, डॉक्टर से संपर्क कीजिए, अपनी जांच करवाइए, क्योंकि एक सोनोग्राफी, खून की जांच, थायराइड की जांच बहुत ज़रूरी होती है, जिससे ये पता चल पाता है कि आपका हीमोग्लोबिन का लेवल कितना है। थायराइड की वजह से बहुत हैवी ब्लीडिंग होती है। और सोनोग्राफी ज़रूर करवा लीजिए, क्योंकि कई बार पॉलिप हो सकता है, फाइब्रॉइड हो सकता है, या अंदर किसी प्रकार की रसौली हो सकती है, या और कोई एंडोमेट्रियोसिस या एडिनोमायोसिस जैसी कोई बीमारियां हो सकती है जिसकी वजह से आपको हैवी ब्लीडिंग हो रही हो। और टीनेजर्स में, यंग लेडीज़ के अंदर पीसीओडी काफ़ी कॉमन होता है, तो जब भी दो दो तीन तीन महीने बाद पीरियड आता है तो बहुत हैवी पीरियड आ रहा होता है, तो एकदम से ब्लड लॉस तो हो जाता है, तो एकदम से वीकनेस आ जाती है। तो ये सारी चीज़ें जब आप डॉक्टर के पास पहुंचकर जांच करवाएंगे तो आपको समझ में आएगा कि ये प्रॉब्लम चल रही है। डॉक्टर आपको उसका इलाज भी समझाते हैं कि उसका इलाज भी है। फाइब्रॉइड का आराम से सर्जरी करके उसका इलाज किया जा सकता है, दूरबीन से ऑपरेशन हो जाता है, एक दिन में छुट्टी हो जाती। ऐसे ही यदि यूट्राइन पॉलिप है उसको भी दूरबीन डालकर उसको हटा दिया जाता है, ओवेरियन सिस्ट है उसका भी दूरबीन से इलाज संभव है, और एंडोमेट्रियोसिस है या और भी कोई बीमारी है तो सबका इलाज संभव है। तो घबराएं नहीं और अपना चेकअप करवाइए और बीमारी को डॉक्टर के साथ शेयर कीजिए ताकि उसका इलाज समय पर हो सके और हम आगे जाकर अपनी केयर कर सकें, अपने बच्चों की केयर कर सकें। और आप सेहतमंद रहेंगी तभी आपकी फैमिली भी सेहतमंद रहेंगी, क्योंकि यदि आप में खून की कमी है, आप ही कमज़ोर हैं, आप कुछ देखभाल नहीं कर पा रही हैं अपने परिवार का, तो ऑटोमेटिकली आपके परिवार की सेहत भी ख़राब हो जाएगी। तो आपकी सेहत सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, तो अपनी सेहत का ध्यान रखिए। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।